प्यारे बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा छः की गणित और इसमें हमने अपना तीसरा अध्याय जो कि है संख्याओं के साथ खेलना प्रारंभ कर दिया है। इसमें हमने संख्याओं के साथ खेलते खेलते विभाज्यता के नियमों पर भी विस्तृत चर्चा की थी और इसके लिए हमने एक बहुत बड़ा चार्ट भी बनाया था। उम्मीद है आप लोगों ने वो नोट कर लिया होगा और इसके साथ सवालों को हल करना भी प्रारंभ कर दिया होगा। वैसे हम पूर्व में सवाल नंबर एक कर चुके हैं और उस चार्ट की हमारे हमने बहुत मदद ली थी, याद है ना आपको? तो आज हम उसी क्रम में सवाल नंबर दो करने वाले हैं, जिसमें कि हम चार और आठ से विभाज्यता की जांच करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं सवाल नंबर हमारा दूसरा। तो दूसरा सवाल क्या कहता है? विभाज्यता की जांच के नियमों द्वारा ज्ञात कीजिए कि निम्नलिखित में से कौन सी संख्या चार से विभाज्य है और कौन सी संख्या आठ से विभाज्य है। तो हमें केवल चार और आठ से विभाज्यता जांचनी है। पूर्व में तो हमने सब सब अंकों से जांचा था ना, अभी केवल चार और आठ से, तो ये तो काम हमारे लिए हल्का हो गया। तो देखिए हमारे पास टोटल कितने सवाल हैं, दस सवाल हैं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं पाँच सौ बहत्तर की। तो चार से विभाज्यता भी जांचेंगे और आठ से विभाज्यता भी जांचेंगे। तो याद कीजिए चार से विभाज्यता के लिए हम अंतिम दो अंक देखते थे, याद है ना, और फिर उसमें चार का भाग देते थे, याद आया ना। चार से विभाज्यता के लिए अंतिम दो अंक भाग चार, याद आया। और आठ से विभाज्यता के लिए अंतिम तीन अंक को जांचते थे, आठ से भाग जा रहा है या नहीं, ठीक है ना। तो बस वही करना है हमें यहाँ पे। चार से विभाज्यता के लिए अंतिम दो अंक, यानी कि बहत्तर में हमें किसका भाग देना है, चार का। बहत्तर में भाग देना है चार का, और इसमें तो भाई पूरा का पूरा तीन अंक के लिए पूरी संख्या ही आ जाएगी। कोई बात नहीं, आगे हमारे लिए सुविधाजनक होने वाला है। तो यहाँ पर पे सबसे पहले बहत्तर में हम चार का भाग देंगे, तो चार एकम चार और चार और बच गए तीन, और ये हो गया चार आठे बत्तीस, पूरा पूरा भाग जा रहा है ना। तो ऐसे में क्या आया भागफल अठारह, पूरा पूरा भाग जा रहा है। तो अब आप मुझे बताएं, क्या ये संख्या पूरी की पूरी पाँच सौ बहत्तर चार से विभाज्य है? बिल्कुल है, क्योंकि हमारी ये शर्त पूरी कर रही है, तो चार से विभाज्य है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, पाँच सौ बहत्तर में आठ का भाग देना है, तो थोड़ी सी जगह खाली कर देते हैं। यहाँ पर पे हमने पाँच सौ बहत्तर लिया और इसमें आठ का भाग दे दिया। यहाँ पर पे ये थोड़ा सा डिस्टर्ब कर रहा है, लिख कुछ रहे हैं और कुछ का कुछ छप रहा है, कोई बात नहीं। अब हम चलते हैं आगे। आठ के पाड़े में आठ सात तो छप्पन और बचाया सात में से छः गए एक बारह, और बारह तो आठ के पाड़े में नहीं आता है। तो आगे करने की आवश्यकता नहीं, हमें तो केवल बताना है कि विभाज्य है या नहीं। तो ये विभाज्य नहीं है। आठ एकम आठ, चलो पूरा कर देते हैं, चार शेष बच रहा है ना, तो ये इकहत्तर सही चार बटा आठ। और अभी तो हमने इतना किया, नेक्स्ट हम इतना नहीं करेंगे, हम तो सीधा बता देंगे विभाज्य है या नहीं, तो नहीं है, ठीक है।
अब अगला चार से विभाज्यता जांचनी है, तो हम क्या करने वाले हैं, बिल्कुल हम केवल बावन में भाग देंगे, ठीक है ना। तो बावन में किसका भाग देंगे, चार का। तो बावन में चार का भाग दिया, चार एकम चार, वैसे तो मुझे याद है तेरह दफ़ा जाता है, पर कर लेते हैं। चार तिया बारह, पूरा पूरा भाग जा रहा है ना। तो यहाँ पर पे चार से विभाज्यता के लिए हमने क्या किया, हमने किया बावन में किसका भाग दिया, चार का, और तेरह आया, और तेरह पूरा पूरा भाग जा रहा है, इसका मतलब चार से विभाज्य है, ठीक है ना। ये तेरह का कुछ का कुछ बन जा रहा है यहाँ पे, ठीक है। अब हमें आठ से विभाज्यता के लिए क्या करना होगा, बिल्कुल हमें अंतिम तीन अंक लेने होंगे, यानी कि तीन सौ बावन में आठ का भाग देना होगा, ठीक है ना। तो यहाँ ऐसे में हमें तीन सौ बावन में हमें आठ का भाग देना होगा। तो देखिए देख लेते हैं, तीन सौ बावन में हमने भाग दिया आठ का, तो आठ दूनी सोलह, आठ तीन चौबीस, आठ चौक बत्तीस, और शेष बचा फिर से तीन, और ये तो फिर से पूरा पूरा भाग चला गया, अर्थात ये संख्या क्या हुआ, ये पूरी संख्या आठ से विभाज्य है, अर्थात ये संख्या तो चार से भी विभाज्य हो गई और आठ से भी विभाज्य हो गई। चलते हैं अगले बिंदु पर, जो कि है बिंदु हमारा सी, सी चार से विभाज्यता। तो हम चूंकि जिक्र कर चुके हैं, हमें केवल दो स्थानों पे यानी कि शून्य शून्य में भाग देने की आवश्यकता है क्या, जीरो में किसी भी संख्या का भाग देने पर जीरो आता है, यानी कि चार से तो विभाज्य है, ठीक है ना, है, विभाज्यता है। और यहाँ बात करें तो हमें अब किसमें भाग देना पड़ेगा, 500 में भाग देना होगा आठ का, ठीक है ना। तो करके देख लेते हैं, 500 में भाग दिया हमने आठ का, तो आठ छिक अड़तालीस बच गए दो और बीस, आठ के पहाड़े में बीस तो नहीं आता, आठ दूनी सोलह, आठ तीन चौबीस ज़्यादा होते आता है, आठ दूनी सोलह, शेष बच रहा है ना, तो यहाँ पर पे ये पूर्ण भाज्य नहीं है, है अतः आठ से विभाज्य नहीं है। आप पूरी भाषा लिख सकते हैं, अतः आठ से विभाज्य नहीं है। कौन विभाज्य नहीं है, पूरी संख्या, अतः पा-, अतः पाँच हजार पाँच सौ आठ से विभाज्य नहीं है। आ रही है ना बात समझ में। अब नेक्स्ट चलते हैं छः हज़ार पर। तो छः हज़ार में भी वही बात लागू हो रही है, क्या होगा, ये चार से विभाज्य है, सेम वही बात है ना। और यहाँ पर पे अंतिम स्थान क्या आ रहे हैं, तीनों ही शून्य है, और तीनों शून्य में आठ का पूरा पूरा भाग तो जा रही है, तो ये भी पूर्ण विभाज्य है, अर्थात छः हज़ार चार से भी विभाज्य है और आठ से भी विभाज्य है। चलते हैं नेक्स्ट बिंदु पर, जो कि हमारा बिंदु है ई। अब यहाँ पर पे अंक थोड़े बढ़ गए हैं, जो कि है बारह हज़ार एक सौ उनसठ, और इकाई के स्थान पर यहाँ पर क्या है? नौ, और हमें उनसठ में भाग देकर देखना है, ठीक है ना। तो यहाँ तो भाग देना, उनसठ में किसका भाग देना है? चार का, और यहाँ देना है एक सौ उनसठ में चार का भाग करके देख लेते हैं। वैसे तो मुझे पता है चार के पहाड़े में इकाई के स्थान पर नौ आता ही नहीं है, है ना, पर फिर भी हम कर लेते हैं। दिख रहा है नौ तो कितना भी कर ले नहीं आने वाला, फिर भी एक बार कर लेते हैं। तो चार एकम चार, पाँच में से चार गए उन्नीस, और चार के पहाड़े में बीस आता है, चार पंजे बीस और चार चौक सोलह, पूरा भाग तो नहीं गया, तो दिख ही रहा था, ठीक है ना। तो ये चार से विभाज्य क्या आ रहा है, ये चौदह सही तीन बटा चार, अतः बारह हजार एक सौ उनसठ चार से विभाज्य, कॉमा लगा देना भाई, चार से विभाज्य नहीं है। उम्मीद है अब इसके लिए आप भाग दे करके बता देंगे, क्योंकि बाद में तो भाग, सॉरी यहाँ हमें भाग किसका देना था, आप लोगों ने ध्यान दे दिया होगा, हो सकता है मैंने ध्यान नहीं दिया। यहाँ हमें भाग किसका देना था, बिल्कुल हमें भाग देना है आठ का, और आठ के पहाड़े में अंतिम इकाई के स्थान पर क्या नौ आता है कि याद कीजिए, बिल्कुल नहीं आता है, तो इसमें भी पूरा पूरा भाग नहीं जाएगा। कुछ चीज़ें तो हम स्पष्ट तौर, जैसे हमने वहाँ पे देखा ना जीरो पाँच है तो पाँच का भाग जाने वाला है, तो अगर आपसे केवल हाँ ना पूछ रहा है तो आप बता सकते हैं आठ से विभाज्य नहीं है, ठीक है ना। नेक्स्ट चलते हैं एफ पर, तो चार से विभाज्यता के लिए हमें अंतिम दो स्थान देखने हैं, ठीक है ना, और अगर फिर भी आपको संशय तो आप भाग दे करके देख लीजिएगा। तो यहाँ पर पे हम क्या करने वाले हैं, हम करने वाले हैं साठ में किसका भाग देने वाले हैं, चार का, और जो कि क्या होता है पूरा पूरा भाग देने पर आता है पंद्रह, पंद्रह चौके साठ होता है। तो चूंकि पूरा पूरा पूर्ण विभाज्य है, आप पूरी भाषा लिख सकते हैं, पूर्ण विभाज्य है, अतः चौदह हजार पाँच सौ साठ संख्या चार से विभाज्य है। देखिए अगर आपसे पूरा पूछता है तब तो आप इस तरह से लिखिए, और अगर आपसे केवल हाँ ना पूछता है तो आप उसको शॉर्ट लिख सकते हैं। कैसे पूरा डिटेल में लिखना है तो डिटेल में आप लिखोगे चार से विभाज्यता के लिए पहले हम अंतिम दो अंतिम दो अंकों में भाग देने पर, ठीक है, और अच्छे से बता देती हूँ, अंतिम दो स्थान के अंकों, अंक कौन कौन से हैं, अंक साठ हैं, ठीक है, अंतिम दो स्थान के अंक साठ हैं, अतः साठ में हमने किसका भाग दिया? चार का, जो कि मान कितना आया? पंद्रह, जो कि पूर्ण विभाज्य है। अतः चौदह हजार पाँच सौ साठ चार से पूर्ण विजय अगर विभाज्य है। अगर आपसे डिटेल में पूछता है तो आप पूरी भाषा लिखें, नहीं तो सिंपल जवाब दे देंगे चार से विभाज्य है। चलो एक बार मैं आपको पूरी भाषा बता देती हूँ। आठ से विभाज्य के लिए अगर बात कर रहे हैं तो हम ऐसे में क्या करेंगे, अंतिम कितने स्थान देखने वाले? बिल्कुल तीन। तो अंतिम तीन स्थान क्या है? अंतिम तीन स्थान क्या है हमारे? 560। अंतिम तीन स्थान 560 है, अतः 560 में किसका भाग देंगे हम? आठ का भाग देंगे। करके देखते हैं। यहाँ पे हमने लिखा 560 और फिर इसमें भाग दे दिया हमने आठ का, आठ सात छप्पन, और यहाँ पर पे आया शून्य ऊपर से उतारा और ये सत्तर दफ़ा चला गया, चला गया ना। तो ऐसे में पूरा पूरा भाग जा रहा है। तो आप बताओगे चूंकि पूर्ण विभाज्य है अतः अब हम पूरी संख्या की बात करेंगे। पहले तो हमने केवल 560 की बात की, अब पूरी संख्या क्या बन गई हमारी? चौदह हजार पाँच सौ साठ आठ से पूर्ण विभाज्य है, ठीक है ना। तो अब ये भाषा आप हर सवाल में आगे भी लिख सकते हैं और पीछे वाले जो छूट गए सवाल हैं उनमें भी काम में ले सकते हैं। चलते हैं अगले हमारे अंतिम दो सवाल की ओर, जो कि है जी और एच, चार से विभाज्यता। तो अंतिम दो स्थान देखेंगे, पूरी भाषा आप लिख लेंगे ना कि अंतिम दो स्थान चौरासी है, अतः हम भाग किसमें देने वाले हैं? बिल्कुल चौरासी में भाग देने वाले हैं। देखिए अब तो हम ऐसे ही करने वाले हैं, चौरासी में चार का भाग देंगे तो पूरा पूरा भाग जाएगा इक्कीस दफ़ा, ठीक है ना। चार दूनी आठ और चार एकम चार, और इक्कीस चूंकि पूरा पूरा भाग जा रहा है, इसका मतलब इक्कीस हज़ार चौरासी में भी चार से विभाज्य है। लिख लेंगे ना आप लोग भाषा, ठीक है। चलो मैं आगे, तो मैं यहाँ तो लिख रही हूँ चार, चार से विभाज्य है, ठीक है ना। अब नेक्स्ट बिंदु है आठ से विभाज्य के लिए। अब आठ से विभाज्य के लिए हम अंतिम तीन स्थान देखने वाले हैं, जो कि है जीरो चौरासी, और यहाँ हम भाग किसका देने वाले हैं? बिल्कुल आठ का भाग देने वाले हैं। तो भाग दे के देख लेते हैं। चौरासी में हमने आठ का भाग दिया तो आठ एकम आठ, और शेष क्या रह गया? चार, और हम इसको दस दफ़ा देंगे तो अभी शेष चार रहने वाला है, तो पूरा पूरा भाग तो नहीं गया ना। तो ऐसे में ये हुआ दस सही चार बटा आठ, तो विभाज्य नहीं है। भाषा आप लिख लेंगे ना।
अंतिम सवाल जो कि बहुत ज़्यादा अंकों से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ, आठ अंकों से बन रहा है। अगर इसको हम पढ़ना चाहें तो ये बन जाएगा तीन करोड़ सत्रह लाख पचानवे हज़ार बहत्तर और इसको जांचना चार से विभाजित। तो यहाँ पर तो हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले बहत्तर में भाग देंगे चार का और ज़ीरो बहत्तर में भाग देंगे आठ का। ठीक है, तो बहत्तर में जब हमने चार का भाग दिया तो चार एकम चार, बत्तीस, चार आठ है बत्तीस, पूरा पूरा भाग चला गया। तो ये अपने आप में आठ से भाज्य, चार से भाज्य है, विभाज्य है। ठीक है ना, भाषा आप लिख देंगे, उम्मीद है मुझे आपसे, उम्मीद क्या पूरा विश्वास है, अब तो आप एक्सपर्ट होते जा रहे हैं। और ज़ीरो बहत्तर में हम किसका भाग देने वाले हैं, आठ का, शून्य दफ़ा तो जाना है। और बहत्तर में अगर आप याद करें तो ये आठ नौ बहत्तर होने वाला है। तो भाग तो पूरा पूरा चला ही गया, ज़ीरो ज़ीरो नौ लिखा जाए, नौ लिखा जाए, तो ये पूरा पूरा भाग जा रहा है, तो ये आठ से विभाज्य है। अर्थात ये जो संख्या है इतनी लंबी चौड़ी, ये आठ से भी विभाज्य है और नौ से भी विभाज्य है। तो उम्मीद है आपको ये सवाल अच्छे से समझ में आ गया होगा। थोड़ी सी बीच में हमने भाषा को कम काम में लिया है, लेकिन अगर आपको आवश्यकता लगती है कि भाषा होनी चाहिए तो हमने इस सवाल में पूरी भाषा को लिखा है। आप उस भाषा को बाकी सवालों में भी कॉपी कर लीजिएगा, ठीक है ना। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए प्रश्नों के साथ, जुड़े रहिए। धन्यवाद।